इट हमेशा लाल कलर की ही क्यों होती है मतलब ब्रिक में ऐसा कौन सा कंपोनेंट प्रेजेंट है जिसके वज़े से इट लाल कलर की दिखती है तो आप एक बार अपनी स्क्रीन पर इसके कंपोजिशन को देखो इसमें सिलिका 55% मौजूद है एलुमुनिया 30% आयरन ओक्साइड 8% मेगनीशिया 5% लाइम 1% और और और्गेनिक मेटर 1% मतलब इतनी सारी चीजों को मिक्स करने के बाद हमारी एक इट का फॉर्मेशन होता है और इसमें जो ये आयरन ओक्साइड है इसी की वज़े से ही इट का कलर लाल यानि की रेड होता है